नमस्कार, स्वागत है आप सभी दोस्तों का। मैं हूं Mukesh Jani. बनारसी पान का दिव्य प्रयोग। हाँ दोस्तों, बनारसी पान का दिव्य प्रयोग ये है आज का विषय, ये है आज का सब्जेक्ट। हर दिन की तरह आज भी अपने जीवन से जुड़ी समस्या और समस्या का उपाय लेकर आपके सामने उपस्थित हो गया हूँ। पहले तो दोस्तों, आज जो भाई बहन का जन्मदिन है, सभी भाई बहनों को जन्मदिन की शुभकामना, शुभेच्छा। खुश रहे, प्रसन्न रहे, ईश्वर की कृपा दृष्टि आप सभी के ऊपर बनी रहे। दोस्तों, ये प्रयोग करने से आज जो बताने जा रहा हूँ, ये प्रयोग करने से अगर आपके ऊपर कर्ज है, वैसे मिडिल क्लास और मिडिल क्लास के नीचे के जो परिवार है ना, उन परिवारों के ऊपर कर्ज तो हमेशा रहता ही है। बेटे बेटी की शादी कर ली, कर्ज हो जाता है। कोई हॉस्पिटल का खर्च आ गया, कर्ज हो जाता है। दोस्तों, आपके ऊपर कर्ज है तो ये प्रयोग करने से धीरे धीरे कर्ज समाप्त हो जाएगा। दोस्तों, धीरे धीरे कर्ज समाप्त हो जाएगा, पूरा हो जाएगा, आप कर्ज मुक्त हो जाएंगे। लक्ष्मी जी का कायमी वास आपके घर में बना रहेगा। धन से जुड़ी जितनी भी समस्याएं हैं वो सभी समस्याएं पूरी हो जाएगी। अगर धन की वजह से आपके दाम्पत्य जीवन में कोई तकलीफ है तो वो तकलीफ दूर हो जाएगी। दोस्तों, वीडियो चालू करने से पहले, उपाय बताने से पहले, हर दिन की तरह आज भी आपसे एक छोटी अपेक्षा रखता हूं कि आप सभी वीडियो के अंत तक मेरे साथ बने रहेंगे, उपाय को बराबर समझेंगे। वीडियो अच्छा लगे तो एक लाइक अवश्य करेंगे। दोस्तों, चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है जो भाई जो बहन ये मेरा वीडियो पहली बार देख रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब अवश्य कर ले। ऐसे छोटे छोटे उपाय वाले वीडियो मैं हर दिन शेयर करता ही रहता हूँ।
दोस्तों, चैनल को सब्सक्राइब करें, पास में लगी नोटिफिकेशन बेल दबाएं ताकि मेरे आने वाले सभी वीडियोस आप तक पहुंचते रहें। दोस्तों, बिना भूले वीडियो को शेयर अवश्य करें आपके परिवार में। हाँ, देख लेते हैं आज का उपाय। दो बनारसी पान लाने हैं आपको बाजार में से। जो पान खाते हैं ना हम, वो पान बनारसी पान का सीधा संबंध है शुक्र से। धन वैभव अय्यासी। दोस्तों, मैं मेरे अगले वीडियोस में भी बताया था और जो वीडियो आने वाले हैं सभी वीडियोस में मैं बताता रहता हूँ कि कौन से वृक्ष का कौन से ग्रह के साथ संबंध है, कौन से धान्य का कौन से ग्रह के साथ संबंध है। मेरे अगले वीडियोस में भी मैंने बताया था। आने वाले जो वीडियोस है वो वीडियोस में मैं आपको सब कुछ बताऊंगा। पान का सीधा संबंध है शुक्र से। धन वैभव समृद्धि शुक्र की शुभ दृष्टि होने से। आप दो बनारसी पान लाएंगे बाजार में से। अब पान के ऊपर शहद से पान की अंदर की बाजू, जहाँ चूना लगाते हैं ना पान सब बनाते समय, जहाँ जो बाजू पे चूना लगाते हैं ना वो बाजू पे आपको शहद से छोटा स्वस्तिक बनाना है। अपनी छोटी वाली उंगली से एक पान के ऊपर आप स्वस्तिक बनाएंगे छोटा। अब स्वस्तिक के ऊपर एक लौंग रखना है, एक इलायची रखनी है, देसी गुलाब के फूल की पंखड़ी, थोड़ी पंखड़ी, देसी गुलाब के फूल की थोड़ी पंखड़ी लौंग और इलायची के ऊपर रख देना है। आपने शहद से स्वस्तिक बनाया, लौंग एक रखा, एक इलायची रखी, थोड़ी देसी गुलाब की पंखड़ी पान के ऊपर रख देनी है आपको।
अब जो दूसरा पान है ना, वो वो पान के ऊपर आपको ढक देना है। बीड़ा बना लीजिए गोल राउंड में, पान का बीड़ा बना लेना है। जैसे पान वाला हमको पान बना के देता है, कैसे बीड़ा बनाते हैं, बस वैसे बीड़ा बना लेना है। 100 ग्राम शक्कर का पाउडर और थोड़े चावल, 20-25 ग्राम चावल और 100 ग्राम शक्कर का पाउडर। ये प्रयोग करेंगे आप शनिवार के दिन। ये प्रयोग आप करेंगे शनिवार के दिन सुबह में। ये आपने बीड़ा बना लिया, ये पान का बीड़ा लेके आप जाए पीपल के वृक्ष के पास, थोड़ा चावल रख दीजिए पीपल की जड़ के पास। जो शक्कर का पाउडर आपने बनाया है ना, वो चावल के ऊपर आधा शक्कर का पाउडर डाल दीजिए, पूरा शक्कर का पाउडर नहीं डालना है आपको। बाद में वो बीड़ा रख दीजिए ऊपर, चावल रख दिया, ऊपर शक्कर का थोड़ा पाउडर रखा और ऊपर ये पान का बीड़ा रख दिया। उनके ऊपर जो बाकी बचा है ना, वो शक्कर का पाउडर डाल दीजिए। ये उपाय आप लगातार करते जाएं, हर शनिवार के दिन ये उपाय करना है। धन से जुड़ी जितनी भी समस्या है, आपके ऊपर कर्ज है, जितनी भी धन से जुड़ी समस्या है दोस्तों, सभी समस्याएं पूरी हो जाएगी, सभी समस्याओं का अंत आ जाएगा। ज़रूरत है श्रद्धा, विश्वास और आस्था की। बस दोस्तों आज इतना ही। वीडियो के अंत तक आप सभी मेरे साथ बने रहे। आप सभी का शुक्रिया, धन्यवाद। वंदे मातरम।